नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रिस में और मैं आपके साथ विदीशा शांडिल्या हर्याना के हिसार के महुले की एक युवती के साथ रोहतक के युवक ने दोस्ती का जहांसा देकर जबरदस्ती कई बार दुशकर्म किया है आरोपो की माने तो युवक ने युवती को जान से मारने और अशलील फोटो को वाइरल करने की धमकी भी दी है फिलहाल पीडिदा की शिकायत पर ह्ट्यम धाना पुलिस ने रेप और छेड़ चार में केस दर्ज कर लिया है इस बारे एसाई जैवीर सिंग ने बताया कि वह करीब तीन साल पहले अपनी दुकान पर बैठती थी रोतक का एक युवक महले में किराए के मकान में रहता था युवक ने उससे दोस्ती कर ली A.S.I. जैवीर सिंग ने बताए कि युवती ने आरोप लगाया है कि उसके साथ दुश्कर्म किया गया है तदा उसके अशलील फोटो खीच ली गई है विरोध करने पर अशलील फोटो को सोशल मीडिया पर वायरल करने की धमकी दी है A.S.I. ने बताए कि उसके परिजनों ने पास के जिले में उसकी शादी तै कर दी और युवती ने शिकायत में आरोप लगाया है कि होने वाले पती को भी आरोपी ने उसकी अशलील फोटो भेज दी है जिसके कारण उसकी शादी वहां से तूट गई आरोप है कि अभी भी युवक उसे ब्लैक मेल कर रहा है कर उसके साथ बार बार दूस्करम करता रहा है वह उसको जान से मरने की तंकी विगरावी दी और युवती ने आरोप लगाया कि उसकी कहीं उसका रिष्टा तै होया था वहां भी उसने जुना वह अपनी वीडियो वगरा उसके पास वाइरल की है जो दर्खास के अनुसार शिकायत के अनुसार दारा 376-2N-304-D-506 के तैट मुकदमा दर्ख रिष्टर कर लिया गया है मुकदमा आजा की तप्तीष मिजारी है तप्तीष के दोरान जो भी तथे सामने आएंगे वैसे मुकदमा आजा में आगामी का रूए इमली मिलाईगे ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल प्तीष में प्तीष एंटर्प्राइब